नमस्कार साथियों, R S three sixty के मंच पे आप सभी साथियों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन। मेरा नाम नवीन शर्मा और केंद्र सरकार में पिछले आठ सालों से मैं कार्यरत हूँ। इसके अलावा आरपीएससी, यूपीएससी तमाम एग्जाम्स के लिए समय समय पे, चाहे पहले अनअकैडमी हो, चाहे आज मेरा खुद का platform R S three sixty, इसके माध्यम से जितना हो सकता है हम आपके लिए प्रयास करते थे, आगे भी करते रहेंगे। साथियों, मेरा यूपीएससी मुख्य परीक्षा पास करने का जो अनुभव वो आपको साझा करता रहता हूं समय समय पे। उसके अलावा जो मेरा टेलीग्राम चैनल है R S three sixty, R S three sixty Telegram channel पे eo R O भर्ती के लिए important current affair, P D F समय समय पे साझा यहाँ पे करता रहता हूं। लगातार साथी मुझसे पूछ रहे थे कि जो फॉर्म फिल कर रहे हैं eo R O का, उसमें ओ टी पी नहीं आ रहा है। कल मेरे पास फोन आया, आज मॉर्निंग में तकरीबन एक साथ चालीस पचास लोगों के कॉल आए, व्हाट्सएप पे मैसेज आया, टेक्स्ट आया, मैं सबका जवाब भी नहीं दे पाया। लेकिन उन सब बातों से मुझे ये समझ में आ गया कुछ ना कुछ दिक्कत है। तो जैसा कि मुझे अवगत कराया लोगों ने, सुबह मॉर्निंग की बात है, I think साढ़े नौ दस बजे काफी लोगों ने टेक्स्ट किया कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन जो प्रक्रिया है आरपीएससी की, चाहे कोई भी एग्जाम हो, उसमें करना मस्ट है, बहुत जरूरी हो गया है। तो ओटीआर वेरीफाई जब करते हैं ना, उसमें मोबाइल पे एक ओटीपी आता है, वन टाइम पासवर्ड, कि आपका वन टाइम रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो गया है। वो ओटीपी नहीं आ रहा था। जब ओटीपी नहीं आएगा तो फॉर्म कैसे फिल कर पाएंगे? तो आप अगर चेक करें, मैंने अपने यूट्यूब के जो मेरा कम्युनिटी पोस्ट है वहां मैंने मॉर्निंग में पोस्ट किया था कि आज मैं आरपीएससी के अधिकारियों के समक्ष इस मसले को रखूंगा, बहुत गंभीर मुद्दा है। और अपने Telegram channel R S three sixty में भी मैंने बात कही थी, ऑडियो मैसेज से भी और टेक्स्ट मैसेज से भी, जितना हो सकता है आज मैं इस मसले को उठाऊंगा। तो जहां जहां मेरी बात हो सकती थी, जो मैं कर सकता था, आज मैंने किया। और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मेरे छोटे से योगदान से आज जो है आपका ये जो फॉर्म है ये वापस समस्या सॉल्व हो गई। हालांकि मुझे अधिकारी जिससे बात हुई, उन अधिकारियों ने बहुत विनम्रता पूर्वक जवाब दिया और भी बहुत साथी प्रयास कर रहे थे। तो आप सबके प्रयास से मेरा भी छोटा सा योगदान, और आज फाइनली ये समस्या सब बहुत बड़ी समस्या जो बन गया था, फॉर्म फिल नहीं हो पा रहा था लोगों का, eo R O का। तो साथियों, अब आप बिल्कुल समय जाया ना करते हुए एसएसओ गवर्नमेंट जो राजस्थान का पोर्टल है, एसएसओ राजस्थान का जो पोर्टल है, उस पे eo R O का फॉर्म आप फिल कर दीजिए। ओटीआर पहले आपको कराना पड़ेगा, उसके आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा और फिर आप आगे की प्रक्रिया को कर सकते हैं।
तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का भी जो लगातार इसमें प्रयासरत थे और मैंने भी थोड़ा सा यहाँ पे कंट्रीब्यूट किया। उसके अलावा साथियों एक और सवाल जो लगातार लोग पूछ रहे हैं कि क्या eo आरओ का एग्जाम अलग होगा। काफी लोगों को भी ये कंफ्यूजन है कि क्या eo आरओ का एग्जाम अलग है। अरे एक ही एग्जाम है, एक ही एग्जाम है, उसमें प्राथमिकता आपको दो भरनी है। जैसे हम आरएस के एग्जाम में एसडीएम भरते हैं, डीएसपी भरते हैं, अकाउंट सर्विस भरते हैं, तहसीलदार सेवा भरते हैं, उसके अलावा हम एक्साइज वाली सर्विस भरते हैं। एग्जाम तो एक ही होता है, लेकिन डिपार्टमेंट हमको सबको अलॉट किए जाते हैं रैंक के आधार पर। उसी प्रकार eo आरओ वाली भर्ती में प्रेफरेंस आपको चूज करनी है। अब प्रेफरेंस को कैसे चूज करें, किसको प्राथमिकता दें, पहले ईओ को दें या पहले आरओ को दें, ये बहुत बड़ा हमारे सामने यक्ष प्रश्न खड़ा हो गया है। तो साथियों जो मैंने पड़ताल करी, जहां जहां मैं कोशिश कर सकता था, ईओ की वर्क प्रोफाइल, ईओ का प्रमोशन, ईओ का पे मैट्रिक्स, तमाम बातें, और ईओ का आपका प्रमोशन या पोस्टिंग के बारे में, उसी प्रकार आरओ के बारे में भी ये सारी बातें जब मैंने प्रैक्टिकली जो लोग काम कर रहे हैं उनसे बात करी तो एक निष्कर्ष में पहुंचा हूं, वो बताऊंगा आपको। सबसे पहली बात, आपका जो पे मैट्रिक्स है ईओ में, जैसा आपने फॉर्म में भी देखा होगा, एल ग्यारह पे मैट्रिक्स ईओ का, आरओ का जो पे मैट्रिक्स है वो आपका एल बारह है। तो पे मैट्रिक्स के नजरिए से आरओ का पे मैट्रिक्स ईओ से ज्यादा बैठता है। ये बयालीस सौ ग्रेड पे है और आपका ये अड़तालीस सौ ग्रेड पे है आरओ, ठीक है। लेकिन अगर प्रशासनिक शक्तियों की बात करें या हम म्युनिसिपैलिटी अधिनियम दो हज़ार नौ में देखें, जो कार्य ईओ के हैं वो थोड़े से ज्यादा हैं, क्योंकि इसको वाटर का, इसको सीवेज का, इसको ड्रेनेज का जो जल निकासी है, उसके अलावा सौंदर्यीकरण का, अर्बन डेवलपमेंट, ये सारी जिम्मेदारी ईओ साहब के पास होती है। आरओ के पास टैक्सेशन, राजस्व संबंधी कार्य हैं। तो अगर आप वर्क का नेचर देखो, कार्य क्षेत्र देखो, तो इसका वर्क पोर्टफोलियो, कार्य क्षेत्र थोड़ा विस्तार से बड़ा है, आरओ का थोड़ा छोटा है। टैक्स का काम ना राजस्व का, का जिम्मेदारी है। तो एक एस्पेक्ट तो ये कंपेयर करने का, एक पैमाना ग्रेड पे, तो ग्रेड पे में आरओ साहब ऊपर निकलते हैं, लेकिन एडमिनिस्ट्रेटिव या प्रशासनिक शक्तियों के मामले में ईओ साहब थोड़ा सा ऊपर बैठते हैं। तीसरा हम देखते हैं यहाँ पे पोस्टिंग, पोस्टिंग और प्रमोशन, प्रमोशन का मुद्दा। तो देखिए प्रमोशन के मामले में तो सरकार जो D P C department of promotion committee बैठती है, जो प्रमोशन आपका डीपीसी यहां पे करवाता है, डिपार्टमेंट ऑफ प्रमोशन कमेटी, उसके आधार पे हमारे प्रमोशन होते हैं। सरकार तय करती है इस डीपीसी के आधार पे।
तो ये कहना तो अभी सही नहीं है कि ईओ का प्रमोशन फास्ट है या आरओ का प्रमोशन फास्ट है, लेकिन हाँ ये जरूर है कि ईओ जो है अगला प्रमोशन आपका ईओ ग्रेड थ्री पे जाएगा, उसके बाद अगला जाएगा ये ईओ ग्रेड टू पे, उसके बाद अगला जाएगा ये आपका ईओ ग्रेड वन पे, और ईओ ग्रेड वन को हम कमिश्नर कहते हैं, तो कमिश्नर बनने का स्कोप है। उसी प्रकार आरओ की भर्ती में देखें तो आरओ जो ऑफिसर है ये आरओ ग्रेड टू, उसके बाद आरओ ग्रेड वन, और ये ईओ ग्रेड टू पे दोनों आके मर्ज हो जाते हैं, मिल जाते हैं, दोनों आखिर में कमिश्नर बन सकते हैं। लेकिन एक डिफरेंस ये है कि जो आरओ अधिकारी है वो ईओ बन सकता है, सरकार उसको ईओ के पद पर कार्यरत कर सकती है, पर ईओ अधिकारी कभी भी आरओ नहीं बन सकता, पहली चीज। दूसरी बात, ईओ का जो पोस्टिंग रहेगी आपकी, जो पोस्टिंग है ईओ के केस में, ये पोस्टिंग आपको मिलती है स्मॉल टाउन, छोटी नगर पालिका, स्मॉल टाउन छोटी नगर पालिका में। लेकिन आरओ की पोस्टिंग या तो नगर निगम में होगी या नगर परिषद, या तो होगी आपकी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में, या इसकी पोस्टिंग होगी आपकी म्युनिसिपल काउंसिल में। म्युनिसिपैलिटी में आरओ की पोस्टिंग नहीं होती। तो अगर बड़े शहरों में रहना चाहते हो तो आरओ को प्राथमिकता दो, अगर थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज एडजस्ट कर सकते हो कुछ समय के लिए तो ईओ चूज करो। ईओ का एडमिनिस्ट्रेटिव प्रशासनिक शक्ति थोड़ा ज्यादा है, लेकिन पोस्टिंग आपकी शुरू में छोटे टाउन में होगी, इसमें कोई संदेह नहीं। आरओ जो है नगर निगम या नगर परिषद में ही बैठेगा, नगर पालिका में इसकी पोस्टिंग जनरली नहीं होती है। और बात करते हैं उसके अलावा, अगर देखो यहां पे जितनी पावर होती है उतनी रेस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी भी होती है। ईओ साहब के पास में प्रशासनिक शक्तियां तो हैं, लेकिन जिम्मेदारी भी है, जिम्मेदारी भी है। आरओ के पास में राजस्व संबंधी कार्य हैं, टैक्सेशन संबंधी कार्य हैं, उतना ज्यादा हैक्टिक या उतना ज्यादा मतलब कि ऐसा कहना चाहिए कि जो पब्लिक डीलिंग है, पब्लिक डीलिंग वो ईओ में ज्यादा है, आरओ में थोड़ी कम है। तो ये फैसला आपका है कि पहले ईओ चूज करो, आरओ चूज करो। कुछ लोग जो शहरों में, बड़े शहरों में रहना चाहते हैं और उनको तकलीफ यदि हो सकती है छोटे शहरों में जाने से, तो प्रेफरेंस को आरओ भरें। और जो लोग उस चीज को इतना मतलब नहीं सोचते तो ईओ को चूज कर सकते हैं। ईओ प्रशासनिक तौर पे थोड़ा सा शक्तियां ज्यादा है। तो दोनों प्रोफाइल अच्छी है, दोनों प्रोफाइल निसंदेह अच्छी है। व्यक्तिगत तौर पे सोचें और फिर अपने आप को आकलन करते हुए डिसीजन ले। आरओ में थोड़ा सा आपको जो वर्किंग नेचर है वो फील्ड का उतना नहीं है, ईओ में थोड़ा फील्ड का वर्क रहता है, फील्ड जॉब आपको जाना पड़ेगा, समस्याओं को सुलझाने के लिए निकलना पड़ता है। पार्षद वार्षद का दबाव भी ईओ के केस में रिलेटिवली ज्यादा है। आए दिन अखबारों में आप देखते हो कि पार्षदों का दबाव, चेयरमैन का दबाव ईओ को ज्यादा झेलना पड़ता है as compare to R O, R O के बनस्पत।
तो ऐसा है, अब ये चार पांच चीजों को अपनी खुद की आगे का भविष्य सोचते हुए, ये सोचते हुए कि आपको आगे क्या करना है, कोई और एग्जाम देना है, कुछ और आप टारगेट लेके चलते हो, उसके नजरिए से भी कि आपको थोड़ा हेक्टिक शेड्यूल चल जाएगा या नहीं चलेगा, वो सोच के डिसीजन लीजिए eo आर ओ का। लेकिन पहली फुर्सत में एस एस ओ राजस्थान पे जाके पोर्टल जो है एस एस ओ राजस्थान पोर्टल, यहां पे आप चूज करें फॉर्म जो आ रहा है उसमें O T R one time registration, O T R जब करेंगे वेरीफाई होगा तो आपके मोबाइल पे एक ओ टी पी आएगा। एक्चुअली दो ओ टी पी आते हैं, पहला ओ टी पी जो आएगा वो आएगा आपके आधार नंबर पे आधारित या जन आधार पे आधारित, और दूसरा ओ टी पी जो आएगा वो आपके ओ टी आर को वेरीफाई करेगा। One time registration process compulsory है आरपीएससी की तमाम वैकेंसीज भर्तियों के लिए, बहुत मस्ट है, ठीक है। तो भरिए साथियों। और जो मेरा टेलीग्राम चैनल है आर एस थ्री सिक्सटी, और ये मेरा जो ऐप है जिसका डिस्क्रिप्शन मैंने इस वीडियो के उसमें दिया हुआ है, इस R S three sixty Telegram channel और जो मेरा ऐप है वहां मैंने कोर्स भी लॉन्च कर रखा है। पूरी कोशिश आपको उसके माध्यम से बेस्ट से बेस्ट कंटेंट सब प्रोवाइड यहाँ पे किया जाए। तो बहुत धन्यवाद आपका, thank you very much. तैयारी करते रहें ईमानदारी से, स्टे मोटिवेटेड, thank you.